तो ये है मेरे पास OnePlus Nord 3 5G और आज मैं आपको इसका Camera Test देने वाला हूँ। ये एक डेडिकेटेड Camera Review जहाँ पर photo, video, slow motion, night mode, selfie, portrait हर एक चीज़ डिटेल में बताइए, ताकि अगर आप इसको Camera Purpose से बाय करना चाहते हो तो वीडियो लास्ट तक देखना, आपको हर एक चीज़ का कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। और जितनी भी चीज़ें होती है कैमरा से रिलेटेड वो हमने सब यूज़ करी, ताकि आप अगर व्लॉगर हो, व्लॉगिंग के लिए लेना चाहते हो, यूट्यूब क्रिएटर हो, वीडियोज़ बनाना चाहते हो, तो उसमें आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि ये वर्थ it है या नहीं है। थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से जो मेन कैमरा इसका फिफ्टी मेगापिक्सल है, एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और फ्रंट में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी मिलेगा। फटाफट से स्टार्ट करते हैं अल्ट्रा वाइड के सैंपल के। ये वाला अगर आप सैंपल देखते हो, मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ, तो ये वाला है अल्ट्रा वाइड पे एट मेगापिक्सल जो एक सौ बारह डिग्री कवर करता है। तो यहाँ पर भी आप देखो अल्ट्रा वाइड है। अभी अल्ट्रा वाइड सुधरते जा रहे हैं, मतलब पहले क्या होता था ना, डिटेल नहीं होती थी अल्ट्रा वाइड्स में, बट अब डिटेल भी है और कलर करेक्शन भी इनके अच्छे हैं। मतलब डिटेल वाइज भी अगर आप देखोगे और कलर्स देखोगे तो वो भी आपको बेटर देखने को मिलेगा। ओवरऑल एच डी आर रेंज भी उसकी अच्छी है। और ये वन एक्स का फोटो है और ये अल्ट्रा वाइड है। तो यहाँ पर आप देखो कितना है, ये बाइक पूरी भी नहीं आ रही और यहाँ पर बाइक पूरी भी आ रही है और ओवरऑल जो डिस्टेंस है फोटो में वो भी काफ़ी सही है। यहाँ पर आप देखोगे ये मेन लेंस से लिया हुआ है और ये अल्ट्रा वाइड से लिया है। तो यहाँ पर आप देखो डिटेल कितनी क्लियर है, बैकग्राउंड पोर्ट्रेट है, मतलब ब्लर है, लेकिन अल्ट्रा वाइड में आपको कम डिटेल मिलेगी और ओवरऑल फोटो एक जैसी मिलेगी। तो ठीक है, ये वन एक्स का फोटो है, ये टू एक्स का फोटो, ये फाइव एक्स का, ये टेन एक्स का और ये ट्वेंटी एक्स। तो इसके अंदर ट्वेंटी एक्स जूम है। वन एक्स और टू एक्स पे तो भाई काफ़ी अच्छा फोटो लग रहा है। फाइव एक्स पे जाने के बाद थोड़ा सा ब्लर होता है, हल्का सा, मतलब डिटोर्शन हो जाता है फोटो का। और ये वाला टेन एक्स का फोटो है और ये वाला ट्वेंटी एक्स है। तो मतलब इतनी डिटेल है कि जो आपको दिख जाएगी। ये फिर से हम one X, two X, five X और टेन एक्स, मतलब ट्वेंटी एक्स इस तरह का है। बाकी फोटो स्टेबल आती है, डिटेल वगैरह आप देखोगे तो इनफ है। फोटो में ओवरऑल स्टेबिलिटी है, कलर्स वगैरह भी इसने अच्छे मेंटेन किए। ये हमने टू एक्स पे लिया है तो टू एक्स पे भी इसकी काफ़ी अच्छी फ़ोटो आ जाती है। यहाँ पर हमने और भी लिए हैं, रिफ्लेक्शन वाला फोटो देख सकते हो, क्लियरिटी ओवरऑल। यहाँ पर ना धूप नहीं थी, मतलब पूरा बारिश का मौसम था, तो थोड़ी डल फोटोज़ आई है। बाकी कैमरा इसका अच्छा है डे लाइट में, बाकी नाइट का मैं बताऊंगा कि अच्छा है या नहीं है। ये अल्ट्रा वाइड आप देख सकते हो, ये वन एक्स। अब एक चीज़ यहाँ पर नोटिस करने वाले आते हैं, वन एक्स में थोड़े से डार्कर कलर है और अल्ट्रा वाइड में थोड़े से लाइटर है, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं दोनों में ही। ये वन एक्स का है, ये अल्ट्रा वाइड है, तो अल्ट्रा वाइड इसका अच्छे से काम कर रहा है स्टेबिलिटी के साथ। और यहाँ पर आप देखो बैकग्राउंड ब्लर कितना अच्छे से हुआ है। वन एक्स की अगर मैं बात करूँ तो भाई ठीक ठाक सा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। टू एक्स पे भी हमने लिया है, टू एक्स भी आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर से वन एक्स और टू एक्स पे हमने फोटो लिया, तो स्किन टोन आप देख सकते हो, डिटेल देख सकते हो, कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे से निकल कर आ रहा है। तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। ये हमने थोड़ा दूर से लिया वन एक्स पर, यहाँ पर आप देखते हो तो two X. So overall photos अच्छी आती है और हमने चलते हुए भी फोटोज़ ली थी ताकि आपको पता चल जाए ओ I S काम कर रहा है नहीं कर रहा है। फोटो काफ़ी स्टेबल आ रही है, फोटोज़ में कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। जो ओवरऑल फोटोज़ में हो जाती है, जैसे पेड़ अगर चलते हुए बना रहे तो ब्लर हो जाता है, वो चीज़ इसमें हमें देखने को नहीं मिली है। काफ़ी स्टेबल फोटोज़ आ गए हैं ओवरऑल। यहाँ पर आप ये भी देख सकते हो। ठीक है, थोड़ा हमने लो एंगल से भी लेने की कोशिश करी है तो ठीक से फोटो आ रहे हैं, ऐसा कोई भी इशू यहाँ पर नहीं आ रहा है। कभी कभी हल्का सा ब्लर हो रहा है किसी किसी जगह पे। ओवरऑल फोटो देखने में अच्छी लग रही है। पोर्ट्रेट की अगर बात करूँ तो यहाँ पर आप देखो पोर्ट्रेट यहाँ पर एज डिटेक्शन भी देख सकते हो, बैकग्राउंड ब्लर भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया है। पीछे काफ़ी सारे पौधे थे, पेड़ थे, यहाँ पर खंबे के पास हमने लिया है। ओवरऑल फोटो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है वन टाइम में। और डे लाइट अगर थोड़ा धूप वगैरह होती है ना तो और अच्छे आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लेरिटी भी अच्छी है, ओवरऑल एज डिटेक्शन भी अच्छा है, बैकग्राउंड भी इसने अच्छे से ब्लर किया हुआ है। और बुके फ्लेयर मोड है तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह की फ्लेयर क्रिएट हुई है, कभी कभी और बेटर भी होती है। यहाँ पर और हमने सैम्पल्स लिए पोर्ट्रेट पे, यहाँ पर आप डिटेल देखो, ओवरऑल जो सब्जेक्ट है वो फोकस में है, बैकग्राउंड ब्लर है, जो आसपास की डिटेल है वो भी अच्छे से दिख रही है। और यहाँ पर आप देखोगे कि एक डिस्टेंस के बाद ये ब्लर हो रहा है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो भाई ओवरऑल आप अगर फोटोग्राफी करना चाहते हो तो अच्छा फ़ोन है। डे लाइट की अगर मैं बात कर रहा हूँ, बाकी नाइट का आपको आगे पता चलेगा। और हमने कुछ लो एंगल से भी लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओवरऑल फोटोज़ देखने में काफ़ी अच्छी। सेल्फी की अगर बात करें 16 मेगापिक्सल है, लेकिन जो डिटेल है ना भाई वो काफ़ी अच्छी है, एक एक चीज़ क्लियर दिखा देता है। ओवरऑल हमने एच डी आर रेंज भी चेक किया है, वो भी अच्छा है इसका, और स्किन टोन तो है ही अच्छा, और डिटेल्स भी काफ़ी अच्छी है सेल्फी में। यहाँ पर आप देख सकते हो अलग अलग एंगल से हमने लेने की कोशिश की है। पोर्ट्रेट की अगर बात करें तो पोर्ट्रेट भी यहाँ पर आप देखो कितना बढ़िया से इसने मेंटेन किया है। बुके फ्लेयर पे हमने लिया है तो पीछे इस तरह की फ्लेयर क्रिएट होती है, जो ओवरऑल देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। सो सेल्फी भी पोर्ट्रेट्स में भी अच्छा है, नॉर्मल में भी अच्छा है। स्किन टोन इसके वाइट वाइट है, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं, स्पेशली गर्ल्स को काफ़ी पसंद आएगा। और यहाँ पर आप देखो नॉर्मल पोर्ट्रेट इस तरह का है, और जो बुके है और जो थोड़ा अच्छा कलर वाला है नेचुरल, वो आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा। वीडियोस की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखते हो तो ये वाला जो शॉट है ये अल्ट्रा वाइड पे हमने रिकॉर्ड किया है। अल्ट्रा वाइड में स्टेबिलिटी काफ़ी तगड़ी है, मतलब बिल्कुल भी शेक नहीं हो रहा है फ्रेम। मैंने रनिंग करके भी देखा है, थोड़ा जो चलते हैं उससे थोड़ा फास्ट चल के देखा है। स्टेबिलिटी अल्ट्रा वाइड में काफ़ी अच्छी, फ़ोन हिलाकर भी देखा है, मूव करके देखा, बढ़िया आ रहा था। अल्ट्रा वाइड की स्टेबिलिटी मेन लेंस से भी काफ़ी ज़्यादा, ये देखो भाई कितना फास्ट दौड़ रहा हूँ, फिर भी बहुत माइनस सा शेक है, जो काफ़ी अच्छी बात है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मेन लेंस का, ये वन एक्स का है, फोर के पर सिक्सटी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। दौड़ने पे पूरा हालत इसकी ख़राब हो गई थी, ओ I S मुझे लगा नहीं कि ठीक से काम कर रहा है। ये वाला फोर के थर्टी एफ पी एस पे है, इसमें भी हमने रनिंग की, बट ये फोर के सिक्सटी एफ पी एस से कम शेक हो रहा था, कम इसकी फ्रेम शेक हो रही थी और स्टेबिलिटी इसमें ठीक थी, बट अल्ट्रा वाइड की बात अलग है। यहाँ पर आप देखो ये वाला जो रिकॉर्ड हो रहा है ये अल्ट्रा वाइड में हो रहा है, मैं भी फास्ट चल रहा हूँ, जिसने कैमरा पकड़ा है वो भी फास्ट चल रहा है। ओवरऑल स्टेबिलिटी आप देख सकते हो बिल्कुल शेक नहीं हो रही। अब मैं आपको वन एक्स दिखाता हूँ, देखो फोर के थर्टी एफ पी एस पे, तो यहाँ पर शेक भी हो रही है और ओवरऑल क्वालिटी वैसी नहीं लग रही है। इसमें बैकग्राउंड ब्लर करके भी वीडियो बना सकते हो, पोर्ट्रेट मोड जिसको बोलते हैं, जो आपको वीडियो में मिल जाएगा। सेल्फी में भी, बैक में भी, ओवरऑल स्टेबिलिटी इसमें भी ठीक है और एज डिटेक्शन भी अच्छा है, थोड़ा और बेटर हो जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद। ओवरऑल अभी फिलहाल इतना है जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, जो ओवरऑल वीडियो बनाते हैं उनके लिए काफ़ी सही है। सेल्फी में आप देखते हो स्टेबिलिटी, स्किन टोन यहाँ पर कुछ इस तरह से, यहाँ पर डिटेल भी देखो जूम करके, भाई सही डिटेल मेंटेन कर रहा है। एच डी आर रेंज भी अच्छी है, बट हाँ टेन एटी पी लास्ट ऑप्शन है जहाँ पर आप रिकॉर्ड कर सकते हो। सो इस तरह की इसकी सेल्फी। बैकग्राउंड ब्लर करके अगर आप वीडियो बनाना चाहते हो तो कुछ इस तरह का इसका बैकग्राउंड ब्लर करके भी वीडियो बना सकते हो, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। स्टेबिलिटी वगैरह भी अच्छी है इसकी, ओवरऑल डिटेल भी काफ़ी अच्छी है ले पा रहा है। और स्पेशली मुझे स्किन टोन इसके अच्छे लगे क्योंकि ओप्पो वन प्लस में आपको सेम ही देखने को मिलता है, तो स्किन टोन पे काफ़ी अच्छा काम करते हैं, वाइट वाइट रखते हैं।
यहाँ पर आप देखो हमने टू, इसमें आपको थोड़ा सा और अपग्रेड होकर भी मिल जाएगा, जहाँ पे आपको स्टेबिलिटी ऑन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब स्टेबिलिटी ऑन करने के बाद क्या होता है, आपको जो डिटेल है ना वो काफ़ी अच्छी होती है, स्टेबल वीडियोस निकल कर आता है। और हमने बैक में भी स्टेबिलिटी ऑन करा है, ऊपर कैमरा शेकिंग वाला ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद कुछ इस तरह का रिजल्ट है, थोड़ा सा स्टेबल हो जाता है नॉर्मल से कंपेयर करें तो। बाकी यहाँ पर डुअल व्यू वीडियो भी है, दोनों कैमरा आप एक साथ भी यूज़ कर सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। फ्रंट भी और बैक भी, ये देखो भाई मैंने फ्रंट और बैक दोनों में एक ही फ्रेम में आ गया हूँ, पलटा के दिखाया। यहाँ पर एक मूवी मोड मिलेगा आपको मोर में जाने के बाद, तो यहाँ पर आप उसको यूज़ कर सकते हो, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। एक पूरा एक रेशो बनता है मूवी वाला। स्टेबिलिटी तो भाई नेक्स्ट लेवल होती है इसके अंदर, कलर्स वगैरह भी अच्छे थे और स्टेबिलिटी स्पेशली काफ़ी सही थी। ओवरऑल डिटेल की बात करें, पानी वगैरह भी आ रहा था, पर वीडियोस काफ़ी अच्छे बने इससे। स्टेबिलिटी मूवी मोड में ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर स्लो मोशन में आपको बता देता हूँ कि स्लो मोशन कैसा है इसका। तो भाई ये है बेसिक सा स्लो मोशन है, आप चौंतीस पैंतीस हज़ार की रेंज में इससे बेटर स्लो मोशन देख सकते हो, बट मुझे इसका उतना खास नहीं लगा। अब मैं आपको नाइट फोटोज़ दिखाता हूँ, जो मैंने इसे नाइट मोड में लिया ना, जब रात को हमने फ़ोटो लिए, तो यहाँ पर आप देखो ये वाला, ये इसका नॉर्मल मोड में हमने फ़ोटो लिया है, मतलब नाइट मोड में लिया है वन एक्स पे। ओवरऑल डिटेल काफ़ी अच्छी, ये टू एक्स का फ़ोटो है। यहाँ पर आप देखोगे स्टेबिलिटी वगैरह, ये भी वन एक्स का है। फोटो नाइट में अच्छे आ रहे हैं, लेकिन ये जब ख़राब लगता है जब पोर्ट्रेट्स में आएगा, जो आपको मैं आगे बताऊँ। ये देखो फाइव एक्स का फोटो है, ये एक और स्टेबिलिटी के साथ हमने लिया है। फोटो स्टेबल आते हैं नो डाउट, जूम करके भी आप चीज़ें पढ़ सकते हो, इतनी क्लियर आ जाती है। वन एक्स की मैं बात करूँ या फिर आप नॉर्मल सब्जेक्ट की लेते हो, तो ये वाला भी फोटो काफ़ी अच्छा है। ओवरऑल डिटेल, कलर्स अच्छे हैं और ब्राइटनेस भी ये फील करता है। रात की दस ग्यारह बजे की बात है और अच्छा फोटो इसने लिया, काफ़ी स्टेबल फोटोज़ है। नाइट मोड के अकॉर्डिंग अच्छे, जैसे आप शादी पार्टी में जाते हो, ये फ्लेयर्स वगैरह आपको देखने को मिलती है शादी में, तो ये उसको अच्छे से मेंटेन कर लेता है। सेल्फी की बात करूँ, सोलह मेगा पिक्सल है, रात में एवरेज परफॉर्म किया है इसने। सेल्फी मुझे उतना खास नहीं लगा, चाहे वो पोर्ट्रेट हो चाहे नॉर्मल हो, और ना ही बैक कैमरे में, वो आपको मैं आगे बता देता हूँ क्यों बोला हूँ। बाकी ठीक है, एवरेज सा सेल्फी है, बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी नहीं है सेल्फी में। और बाकी फूड वगैरह के आपको लेना है फ़ोटोज़ वगैरह, तो कुछ इस तरह के आ जाती है। ये टू एक्स का फ़ोटो है और ये वन एक्स का फ़ोटो है। यहाँ पर आप देखो हमने वीडियो वगैरह भी बनाया, तो ऑटो फोकस भी अच्छा है, स्टेबिलिटी भी ठीक थी। और स्क्रीन टोन्स यहाँ पर ये एक अच्छी बात है, बैक कैमरा इसका अच्छा परफॉर्म कर रहा है, चाहे वो रात हो चाहे वो दिन हो चाहे वो जूम हो, कैसा भी हो, अच्छा परफॉर्म कर रहा है, काम के वीडियो आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आप देखो नॉर्मल मोड में थोड़ा लाइट कम होती तो कुछ इस तरह की फ़ोटो आ जाती। रियर कैमरा अभी भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जब पोर्ट्रेट आप लेते हो तो भाई कुछ अजीब से ही पोर्ट्रेट ले रहा है। ये देखो भाई, कुछ भी डिटेल के नाम पे कुछ भी नहीं है, तो पोर्ट्रेट आपको रात में इसके बिल्कुल पसंद नहीं आएंगे। ये देखो कितना बेकार है। बट यही था इसका ओवरऑल कैमरा। उम्मीद आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी बना दूंगा। फिलहाल के लिए thank you so much, मिलता हूँ।